हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया साहब। तो कैसे हो मेरे बब्बर शेर और शेरनियों? उम्मीद है एकदम मज़े में होंगे और तैयारी भी एकदम बेहतर तरीके से चल रही होगी। और आपकी तैयारी को और भी बेहतर बनाने के लिए फिर से हाजिर हैं हम एक मज़ेदार वीडियो के साथ। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम Chemistry के नौवें चैप्टर ऐमीन, ऐमीन के निर्माण की विधियां और ऐमीन के रासायनिक गुण को बड़े ही सिंपल तरीके से देखने वाले हैं। आपके बोर्ड एग्जाम में बच्चों क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि ऐमीन के निर्माण की किसी तीन रासायनिक समीकरण को लिखो, या फिर कह देगा कि ऐमीन क्या है, ऐमीन से संबंधित रासायनिक गुण लिखिए। ठीक, तो कई तरीके से पूछा जा सकता है। तो आज हम ऐमीन क्या है, ऐमीन के निर्माण की विधि व ऐमीन के रासायनिक गुण, इन तीनों टॉपिक का पोस्टमार्टम बेहद सिंपल तरीके से करने वाले हैं। तो वीडियो बड़ी ही शानदार होने वाली है। चलिए देखते हैं भैया ऐमीन होता क्या है। बच्चों बहुत ज्यादा रटना नहीं रसगुल्लों, बस मजे में सीखते चलो। ऐमीन होता क्या है भैया? तो देखिए अमोनिया के व्युत्पन्न को ऐमीन कहते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट, अमोनिया के व्युत्पन्न को ऐमीन कहते हैं। कहने का मतलब है बच्चों कि अमोनिया से ही ऐमीन का निर्माण होता है। कैसे होता है भैया, चलिए देखते हैं। देखिए बच्चों, जब भी जब भी अमोनिया, जैसे भाई अमोनिया हो गया एन एच थ्री हमने लिख दिया, थोड़ा और बड़े कर दें, जैसे अमोनिया है, अगर एन एच थ्री से, ध्यान से समझना, अगर भैया एन एच थ्री से हम क्या कर दे बच्चों, यहां पर हम एक हाइड्रोजन निकाल करके एक एल्किल ग्रुप जोड़ दें, तब क्या बन जाएगा? तो ये बन जाएगा आपका, ध्यान देना इसी में ये क्या बन जाएगा, आर, उसके बाद एन एच टू, क्योंकि हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन परमाणु निकालकर एल्किल ग्रुप जोड़ दिया। कहने का मतलब यह है कि जब अमोनिया में से एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणु को एल्किल या फिर एरिल, एरिल का मतलब बेंजीन वाला, ठीक है ना, जो इस तरह से होता है भैया, तो ये आपका एरिल वाला हो जाएगा। तो उसके स्थान पे चाहे तो एल्किल या एरिल को अगर जोड़ दिया जाए बच्चों, या इसके द्वारा हाइड्रोजन को विस्थापित कर दिया जाए, तो उससे जो कंपाउंड बनता है वही होता है ऐमीन। बात समझ में आई रसगुल्लों? तो क्या किया हमने, हमने क्या कर दिया भैया, यहां से अमोनिया से एक हाइड्रोजन परमाणु निकालकर एल्किल ग्रुप जोड़ दिया। अब जैसे इसमें मान लेते हैं कि फिर से हमने क्या किया, हमने इसमें फिर से क्या किया, एक हाइड्रोजन निकालकर एक एल्किल ग्रुप जोड़ दिया।
तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, तो भैया अब की बार ये बन जाएगा are to, क्योंकि यहाँ पे आर दो हो जाएगा और यहाँ पे एन एच बच जाएगा, ठीक, क्योंकि एक एच निकल गया है। अब फिर से बच्चों अगर यहाँ पर भैया हम क्या करते हैं, हम फिर से वही काम करते हैं, हम हाइड्रोजन निकाल कर रसगुल्लों एक एल्किल ग्रुप जोड़ देते हैं, तो अब की बार क्या बच जाएगा, ये आर थ्री हो जाएगा और केवल और केवल एन, ठीक। यानी आप इतना याद रखना कि ऐमीन में नाइट्रोजन रहेगा, ठीक है, क्योंकि इसको, इसी को कहा जाता है नाइट्रोजन व्युत्पन्न यौगिक, ठीक है ना, या नाइट्रोजन युक्त यौगिक कहा जाता है। तो इतना पल्ले पड़ा भैया, इतना समझ में आया बच्चों। हमने क्या बोला कि जब अमोनिया से एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु को एल्किल या फिर एरिल समूह के द्वारा विस्थापित कर दिया जाए तो जो बन जाता है, यानी जो कंपाउंड बनता है वही होता है ऐमीन। तो ये क्या है, ऐमीन है। ये क्या है, ऐमीन है। ये क्या है भैया, ऐमीन है। अब अगर हम बात करें तो ऐमीन में, जैसे भैया ऐमीन में अगर वर्गीकरण देखें तो one degree, two degree, three degree, जैसे आपने हेलो एल्केन में देखा, आपने भैया एल्कोहल में देखा, उसी तरह से बच्चों ऐमीन में भी कभी कभार पूछ लेता है कि प्राथमिक ऐमीन, द्वितीयक ऐमीन, तृतीयक ऐमीन किसे कहते हैं। तो चलिए थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं कि भैया क्या होता है कि प्राथमिक ऐमीन, प्राथमिक ऐमीन शॉर्ट में थोड़ा समझा देते हैं, या इसी को बच्चों वन डिग्री बोलते हैं, ठीक है भैया। और दूसरा होता है द्वितीयक ऐमीन, ठीक, इसी को टू डिग्री बोलते हैं, और एक होता है तृतीयक ऐमीन, ठीक, या इसी को थ्री डिग्री कहते हैं। अब प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक ध्यान से समझना बच्चों। देखिए प्राथमिक ऐमीन में जिसमें क्या हो जाए कि हाइड्रोजन को एक एल्किल परमाणु द्वारा विस्थापित कर दिया जाए, जैसे ये वाला, ठीक है ना, जब एक ही एक ही एल्किल परमाणु द्वारा अगर विस्थापित कर दें तो ये भैया आपका वन डिग्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें एक एल्किल ग्रुप को एक हाइड्रो, मतलब एक एल्किल ग्रुप द्वारा एक हाइड्रोजन निकाला गया है। द्वितीयक में बच्चों इसमें दो होता है, जैसे आर हो गया एन एच, मतलब ये जो आपने देखा है वही चीज है भैया, यहाँ पे आर, तो यहाँ पे are to, भैया यही तो है ना, are to है और एन एच। तो जब दो एल्किल परमाणु मतलब दो एल्किल समूह द्वारा हाइड्रोजन को विस्थापित किया जाए बच्चों द्वितीयक ऐमीन, फिर रसगुल्लों आता है तृतीयक। तो इसमें क्या होता है भैया, जब क्या किया जाता है कि हाइड्रोजन परमाणु को तीन एल्किल समूह द्वारा विस्थापित कर दिया जाए, मतलब जैसे अगर इस तरह से लिखा है बच्चों, जैसे C H three N H two प्राथमिक ऐमीन हो जाएगा, सी एच थ्री, अब उसके बाद यहाँ पे आपका दे दिया है भैया एन एच, फिर उसके बाद सी एच थ्री, तो ये द्वितीयक हो गया। जैसे C H three एन सी एस थ्री, फिर उसके बाद सी एस थ्री, तो ये बच्चों तृतीयक, क्योंकि इसमें देखिए तीन हैं, ठीक, इसमें क्या है भैया दो हैं, इसमें क्या है बच्चों एक ही है, तो यही हो जाता है। आर का मतलब वही चीज, चाहे सी एस थ्री लिखिए, चाहे सी टू एच फाइव लिखिए, चाहे सी थ्री एच सेवन, यानी methyl ethyl propyl butyl pentyl, आप कुछ भी लिखते चले जाओ। अब यहां पर बच्चों इस तरह से ये तो रहा आपका, ठीक, ऐमीन। अब ऐमीन में बच्चों एक तरह से आपका, जैसे हम इसका विभाजन में देखें तो समूहों के आधार पर दो होता है, एक होता है बच्चों एल्किल, ठीक है ना, या जिसको हम कह लें हाँ एल्किल ये वाला, और दूसरा होता है एरिल। तो एल्किल ऐमीन में क्या होता है, तो जो कुछ भी अभी आपने देखा, जो कुछ भी बच्चों आपने देखा यहां पर, वो एल्किल ऐमीन ही है, ठीक। अगर प्रकार में देखें तो एल्किल ऐमीन में होता है भैया विभाजन, और दूसरा एरिल। तो एल्किल में जो भी आपने देखा, जैसे C H three N H two, या फिर जैसे कर लें भैया, जैसे हो गया C H three C H two फिर एन एच टू, मतलब अगर एल्किल जो ग्रुप होता है नाइट्रोजन परमाणु से सीधे जुड़ा हो, क्या हमने बताया कैसे जुड़ा हो बच्चों, सीधे, ठीक है ना, सीधे जुड़ा हो, यानी एल्किल ग्रुप नाइट्रोजन परमाणु से सीधे एकदम से वलय एक चैन के रूप में जुड़ा हो, तो वो हो जाता है एल्किल। अब देखो भैया एरिल भी होता है, एरिल ऐमीन क्या होता है, एरिल ऐमीन में होता है जिसमें, जिसमें ध्यान देना भैया कि जो नाइट्रोजन परमाणु होता है वो बेंजीन वलय से जुड़ा होता है। जैसे यहां पे आपका देखना ये एन एच टू है और ये सीधे हम इसको किससे जोड़ दें, बेंजीन वलय से, तो ये आपका क्या हो जाएगा एरिल। नाम क्या हो जाएगा, बेंजीन ऐमीन, या इसी को बोल देते हैं एनिलीन, ठीक। या फिर जैसे ऐसे लिखा है भैया एन एच टू, ठीक, सॉरी, जैसे मतलब इस तरह से, इस तरह से जैसे लिखा है दो है और यहाँ पर एक आपका एन एच है, अब इसमें हमने क्या कर दिया, इस तरह से जोड़ दिया, ठीक, तो ये एरिल वाला हो जाता है, ठीक। तो ये एल्किल में, जिसमें एल्किल जो समूह होता है नाइट्रोजन परमाणु से सीधा जुड़ा होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें जो नाइट्रोजन परमाणु होता है वो बेंजीन के वलय से जुड़ा होता है, ठीक है ना। तो ये एल्किल और एरिल ऐमीन भी अगर आप थोड़ा समझना चाहते हैं तो समझ लीजिए। बाकी प्रमुख क्या है बच्चों, ऐमीन क्या है भैया, कैसे उत्पन्न होता है ये चीज, और प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक ऐमीन में भी अगर पूछ ले खुदा ना खास्ता तो आप लिख सकते हैं, है ना। समझ में आया कि अगर एल्किल परमाणु द्वारा एक हाइड्रोजन, मतलब एल्किल समूह द्वारा एक हाइड्रोजन परमाणु को विस्थापित किया जाए वन डिग्री, अगर दो एल्किल परमाणु द्वारा हाइड्रोजन को विस्थापित किया जाए टू डिग्री, अगर तीन हाइड्रो मतलब एल्किल समूह द्वारा हाइड्रोजन को विस्थापित किया जाए थ्री डिग्री ऐमीन। चलिए अब देखते हैं बच्चों ऐमीन के निर्माण की विधियां जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। चलिए देखते हैं भैया, इसको छाप लीजिए थोड़ा। चलिए मेरे प्यारे रसगुल्लों, अब समझते हैं कि बाबू ऐमीन क्या है, मतलब ऐमीन का निर्माण कैसे होता है, ठीक है ना भैया, ऐमीन का निर्माण कैसे होता है। देखिए पहला है हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया द्वारा, तो इसमें नेमिंग रिएक्शन भी जो आते हैं, तो पहला है हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया द्वारा, ठीक। अब इसके द्वारा कैसे ऐमीन का निर्माण होता है, हमने थोड़ा हिंदी में लिख दिया है, बट आपको टेंशन नहीं लेना रसगुल्लों, क्योंकि आपको नहीं लिखने की जरूरत है, आपको वहां बोर्ड एग्जाम में नहीं लिखना, वहां पर बोलेगा केवल रासायनिक समीकरण लिखिए, तो भैया केवल रासायनिक समीकरण लिखना होगा। ये तो आपके भैया सुविधा के लिए हमने लिख दिया है, ताकि आप इसको जब बाद में दिक्कत हो याद करने में याद कर सको। अब देखिए हाफमान ब्रोमेमाइड क्रिया होता गया है, इसमें जैसे किसी एमाइड को, जैसे लाइक that propanamide है, इसकी क्रिया ब्रोमीन और साथ में, अ, काश मतलब ये सोडा, ठीक है ना, किससे के ओ एच के साथ कराया जाता है तो एथिल ऐमीन प्राप्त होता है, इसे कहा जाता है हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। जैसे भैया यहां पर जैसे C two H five C O N H two propanamide, क्यों? क्योंकि दो एक तीन कार्बन हैं, पहले पे मेथ, दूसरे पे एथ, तीसरे पे प्रोप, मेथ एथ प्रोप, तो प्रोपेना। और यहाँ पे भैया जब, अ, C O N H I N H two होता है, एमाइड पढ़ा जाता है, प्रोपेनामाइड हो गया। अब प्रोपेनामाइड की क्रिया किससे कराना है, तो एक तो भैया बी आर टू से कराना है और दूसरा बच्चों के ओ एच के साथ कराना है, के ओ एच के साथ कराना है, ठीक। और जब हम क्रिया कराएंगे क्या बन जाएगा, ध्यान से समझना, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया, ठीक। वहां पर कुछ नहीं लिखना होगा, केवल रिएक्शन ही आपको याद होना चाहिए। देखिए एक तो भैया कह रहा है कि ऐमीन बनाना है तो C two H five N H two निकाल देंगे, तो भैया C two H five N H two ethanamine निकल गया। उसके अलावा अगर के है, के पे प्लस आयन होता है, बी आर पे माइनस होता है, तो के बी आर साल्ट बन गया बच्चों, यानी लवण बन गया। उसके अलावा आपका और क्या है, अगर एच है ओ है तो एच टू ओ जल भी निकल गया, और यहाँ पे के है सी हो तो के टू सी ओ थ्री भी बन गया, सी ओ थ्री, और साथ में एक जल भी बन रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब लेकिन ध्यान देना भैया, इसको करना पड़ेगा संतुलित, इसको संतुलित करना पड़ेगा बच्चों, बिना संतुलित करे ये अभिक्रिया अधूरी है। तो संतुलित करते हैं। देखिए बी आर टू है तो यहां पे बच्चों दो बी आर लगा, मतलब दो लगा देंगे तो दो बी आर हो गया। अब देखिए के भाई दो है और के दो है, दो दो चार, तो चार हो गया। तो यहां पर बच्चों, यहां पर हम चार लगाएंगे, एक मिनट इसको थोड़ा हम हटा देते हैं।
इसको थोड़ा इधर करके, तो यहां पर कितना लगेगा भैया, यहां पे चार लग गया, चार के ओ एच। अब देखते हैं आगे कुछ, आगे कुछ मिलाइए भैया, ऑक्सीजन देख लेते हैं कि चार ऑक्सीजन है, चार एक पांच ऑक्सीजन है, तो भैया यहां तो देखिए तीन है और यहां पे एक ही है, तो देखिए अगर दो लगा देंगे तो तीन दो पांच ऑक्सीजन बराबर। हाइड्रोजन गिन लेते हैं या कार्बन गिन लेते हैं, कार्बन कितना है, दो एक तीन कार्बन, तो दो और एक तीन कार्बन बराबर है। ऑक्सीजन तो मतलब आपने देख ही लिया। हाइड्रोजन देखते हैं भैया, पाँच दो छः, छः चार दस हाइड्रोजन, तो यहाँ पे पाँच दो सात और सात, एक मिनट देखते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन थोड़ा गड़बड़ है क्या, चार हाइड्रोजन, चार दो छः और छः पाँच ग्यारह है भैया, तो यहाँ पे पाँच दो सात, ठीक, और सात चार ग्यारह, अब बराबर हो गया। अब क्या है, ये आपका रिएक्शन बराबर हो गया, ठीक है। चलिए तो ये हो जाएगा हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया द्वारा बनाया क्या, आपका जो मेन कंपाउंड है भैया, मेन कंपाउंड यही है। क्या बोलते हैं इसको, तो बोलते हैं एथिल एमीन। क्या कहेंगे, एथिल एमीन। इस कलर से शायद दिख भी नहीं रहा होगा, दिख रहा है कि नहीं कमेंट करिएगा, ठीक है। तो ये एथिल एमीन है और बाकी ये तो भैया प्रोपेनामाइड है, प्रोपेनामाइड, ठीक, प्रोपेनामाइड है, ठीक है, ये हो जाएगा। अब दूसरी रिएक्शन है, चलिए इसको पहले देखते हैं। दूसरा क्या कह रहा है भाई, दूसरा बोल रहा है बच्चों, देखिए दूसरा कह रहा है एथिल अल्कोहल द्वारा। तो एथिल अल्कोहल के द्वारा एमीन कैसे बनाते हैं, चलिए देखते हैं बबुआ। देखिए क्या होता है कि एथिल अल्कोहल की क्रिया जब अमोनिया से कराई जाती है तो एथिल एमीन बनता है, यूं समझना एमीन बनता है बस, ठीक है। तो भैया जैसे एथिल अल्कोहल, तो C two H five O H ethyl alcohol लिख लिया भैया। एथिल अल्कोहल की क्रिया किससे कराने को बोल रहा है बच्चों, तो किससे कराना है, अमोनिया से। तो भैया एन एच थ्री अमोनिया से कराना है, तो अमोनिया से क्रिया कराते हैं तो क्या बनेगा, देखिए सी टू एच फाइव और यहाँ से एन एच टू निकाल लेंगे, तो C two H five N H two ethanamine या एथिल एमीन बन गया। और साथ में अब क्या बच गया, देखिए यहां पर एक एच बचा है, यहां पर एक एच बचा है, एच टू हो गया, एक ओ भी बचा है बच्चों, तो एच टू ओ जल भी बन गया, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा भैया, यही आपका हो जाएगा एथिल एमीन, एथिल एमीन या एथेन एमीन, ठीक, एमीन बनेगा, इतना याद रखना। ये आपका एथिल अल्कोहल है, ठीक, एथिल अल्कोहल या एथेनॉल कह सकते हैं, ठीक, ये तो अमोनिया है। समझ में आया भैया? चलिए जल्दी से इसको भी छाप लीजिए।
हो गया बच्चों। चलिए तो ये तो भैया दो विधि हो गया, पहला हाफमान ब्रोमेमाइड अपक्रिया द्वारा कैसे ऐमीन बनाते हैं, दूसरा है बच्चों एथिल अल्कोहल द्वारा ऐमीन कैसे बनाते हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट और जो भी रिएक्शंस हैं। अगला है एमाइड से, ठीक, यानी एमाइड से कैसे ऐमीन बनाएंगे, चलिए देखते हैं। देखिए भैया एमाइड में क्या होता है, जब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक, की उपस्थिति में एमाइड का अपचयन कराया जाता है तब क्या बन जाता है, ऐमीन प्राप्त होता है। तो कोई भी एमाइड ले लेते हैं, जैसे C H three C O N H two, acetamide या एसीटामाइड जिसको बोलते हैं, एसिड एमाइड इसको पढ़िए या एसीटामाइड। इसकी भैया इसका हो रहा है अपचयन, तो भैया यहाँ पर क्रिया जैसे एच टू से करा देंगे या एच अकेले लिख देंगे, ठीक। अब देखिए बनेगा क्या, तो भैया हमको बनाना है, अपचयन कराएंगे तो ऐमीन बनेगा। तो जैसे यहाँ पे सी एच थ्री है तो सी एच थ्री निकाल लिया, यहाँ पे एन एच टू है तो एन एच टू हो गया, ठीक है ना। तो C H three N H two. अब उसके अलावा और क्या बन जाएगा, और क्या बन जाएगा, एक मिनट भैया ये ऐसे नहीं बनेगा, सी दो है तो C two H five N H two बनेगा भैया। सी टू है एच फाइव, तीन दो पाँच हो गया तो एच फाइव मतलब यहाँ पे एच फाइव लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद एन एच टू, अब बचता क्या है, कुछ बचेगा भैया, सी टू हो गया, एच फाइव हो गया, फिर एन एच टू बच गया। उसके अलावा आपका एक जल भी बनेगा इस अभिक्रिया में, ठीक। लेकिन वही चीज़ है कि भैया इसको हमको संतुलित करना पड़ेगा रसगुल्लों, संतुलित करना है तो जरा देखते हैं। देखिए अगर इधर देखें तो पाँच दो सात दो नौ हाइड्रोजन, तो यहाँ तीन दो पाँच दो सात, अगर यहाँ पे हम लगा देते हैं थोड़ी देर के लिए समझिएगा, अगर हम दो लगा दें तो भैया दो दूना चार हो गया, तो तीन दो पाँच पाँच चार नौ, तो भैया यहाँ पे पाँच दो सात सात दो नौ, बात बराबर, बात एकदम पक्की है, ठीक है ना। तो ये क्या बन जाएगा भैया, ये बन जाएगा आपका एथिल ऐमीन, एथिल ऐमीन या एथेन ऐमीन, और ये आपका क्या है, एसीटामाइड, एसीटामाइड, एसिड एमाइड होता है, मिलाकर पढ़ेंगे एसीटामाइड, ठीक। तो ये हो रहा है अपचयन। क्या हो रहा है भैया, अपचयन हो रहा है, याद रखना। हाइड्रोजन से क्रिया का मतलब अपचयन ही होता है, ठीक है ना। चलिए अब उसके बाद अगला है श्मिट अभिक्रिया, one of the most important reaction, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों। श्मिट अभिक्रिया बहुत ही मजेदार सी रिएक्शन है कि श्मिट अभिक्रिया के द्वारा ऐमीन का निर्माण कैसे होता है। एक मिनट भाई, देखिए उसके बाद भैया इस, श्मिट अभिक्रिया। श्मिट अभिक्रिया में होता क्या है, सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में जब कार्बोक्सिलिक अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक अम्ल से कराते हैं तो बनता है ऐमीन। अब देखिए इसमें आप एल्किल वाला भी लेकर चल सकते हैं, एरिल वाला। एल्किल वाला का मतलब जैसे कोई लिख लेंगे तो भैया जैसे यहाँ पे हमने C S three C double O H एक ऐसे ले लिया, आपका क्या हो गया, कार्बोक्सिलिक अम्ल। भैया इसकी क्रिया करा देते हैं बच्चों किसके साथ, तो इसकी क्रिया कराना है हाइड्रोजोइक अम्ल। हाइड्रोजोइक अम्ल का फार्मूला होता है एन थ्री एच। हाइड्रोजोइक अम्ल से क्रिया कराते हैं। तो जब हम हाइड्रोजोइक अम्ल से क्रिया कराएंगे बनेगा क्या, जैसे सी एच थ्री, समझिए सी एच थ्री निकाल लिया तो सी एच थ्री हो गया। यहां पे एन थ्री एच है तो एन, एन एक निकाल लिया, एच टू यहां से ले लिया भैया, एक और एक दो एच टू हो गया। अब यहां बचा क्या है, एन टू बच गया है, यहां क्या बचा है, सी डबल ओ बच गया है। तो बच्चों नाइट्रोजन गैस भी बन जाएगी भैया ये, और साथ में सी ओ टू गैस भी, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा, श्मिट रिएक्शन, श्मिट अभिक्रिया, ठीक। ये क्या बन जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा भाई मेथिल एमीन, मेथिल एमीन, या इसी को आप लिख सकते हैं मेथेन एमीन, मेथिल एमीन या मेथेन एमीन। अभी ध्यान से समझना, कहीं कहीं आपको ये इस तरह से ना दिखकर यहां पर कोई ऐसे लिख देगा, यहां पर ऐसे कर देगा ये, ठीक है, यहां पे सी डबल ओ एच लिख देगा, तो यहां पर फिर वही चीज ये बन जाएगा, इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा यहाँ एन एच टू, तब इसको बेंजेन एमीन पढ़ेंगे या एनिलीन, और ये इसको बेंजोइक अम्ल पढ़ेंगे। तो ध्यान देना, चाहे आप एल्किल वाला लिखें चाहे एरिल वाला, बनेगा आपका एमीन ही। अब चाहे वो एरिल एमीन बन जाए चाहे एल्किल एमीन बन जाए, बच्चों बनेगा एमीन ही। आई बात समझ में? तो ये हो जाएगा भैया एमीन के निर्माण की विधि। चलिए रसगुल्लों इसको भी छाप लीजिए, हो गया भाई। तो ये रही आपकी मतलब चार एमीन के निर्माण की चार विधियां हमने देख लिया। मैक्सिमम आपका तीन ही पूछता है, नहीं तो दो ही पूछता है भाई। कभी कभार ऐसे केसेस में हो जाए चार में पूछ ले तो चार नंबर का आएगा, नहीं तो ज्यादातर बच्चों दो ही रहेगा। चलिए आगे देखते हैं भाई। अब देखते हैं बच्चों रासायनिक गुण। रासायनिक गुण देखते हैं। देखिए रासायनिक गुण में पहला है नाइट्रस अम्ल से क्रिया, ठीक। अब रासायनिक गुण में है नाइट्रस अम्ल से क्रिया, यानी क्या है, जब एमीन की क्रिया नाइट्रस अम्ल से कराई जाती है तो एल्कोहल व एन टू बनता है। हालांकि ये हिंदी वाला आपको बोर्ड एग्जाम में नहीं लिखना होगा। रासायनिक गुण में केवल रासायनिक समीकरण डायरेक्टली ऐसे लिखेंगे। तो हमने कोई भैया जैसे हम कोई ले लेते हैं एमीन सी टू।
H five N H two, हम कोई एमीन ले लेते हैं, इसकी क्रिया नाइट्रस अम्ल से तो H N O two, nitric अम्ल कहता है तो एच एन ओ थ्री लिखते, बट नाइट्रस अम्ल बोल रहा है तो भैया एच एन ओ टू लिखेंगे। इसकी जब क्रिया कराएंगे बबुआ, ध्यान देना, अल्कोहल बनेगा। देखिए यहां से सी टू एच फाइव निकाल लेंगे तो सी टू एच फाइव निकल गया बच्चों। उसके अलावा एक यहां से ओ ले लेंगे, एक एच ले लेंगे, तो ओ और एच हो गया। अब क्या बचा है, ध्यान से समझना, एन और एन दो बच गया है, मतलब दो एन है तो एन टू हो गया, एन और एन, एन टू हो गया। और क्या बचा है, एक ऑक्सीजन बचा है, एक ऑक्सीजन बचा है। हाइड्रोजन देखते हैं कितना है, लिखा है पाँच एक छः, तो यहाँ तो भैया कितना है, तो पाँच एक छः, ठीक है ना, तो यहाँ पर एक बच गया है, तो एच टू ओ भी बच गया है। सीधा सीधा सा रिएक्शन है, इसमें कुछ भी नहीं करना है, ठीक है ना, कुछ भी नहीं करना है। क्यों? क्योंकि सी टू एच फाइव और एक हमने ओ ले लिया यहां से, एक H, C two H five O H हो गया। अब एन यहाँ एक बचा है और एक एन यह बचा है, तो भैया एन टू हो गया। यहाँ का एच टू, एच टू बचा हुआ है, यहाँ का एक ऑक्सीजन बचा है, एच टू ओ यानी जल बन गया। तो बच्चों यही क्या हो जाएगा, ये आपका हो गया एथिल एल्कोहल या एथेनॉल, एथिल एल्कोहल। और ये आपका क्या है, ये आपका एथिल एमीन या एथेन एमीन, एथिल एमीन, कोई भी एमीन हो याद रखना। और यहाँ पर ये नाइट्रस अम्ल है, H N O two nitrous अम्ल है। जब इसकी क्रिया कराएंगे तो अल्कोहल बनेगा, साथ में नाइट्रोजन गैस। आई बात समझ में? चलिए इसको भी जल्दी से छाप लीजिए भाई, हो गया भैया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगर वीडियो पसंद आ रही तो भाई प्यार से लाइक ज़रूर कर दो, ठीक है ना, क्योंकि आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं विदाउट एनी कॉस्ट, बिना एक रुपए लिए। अगर इतना भी नहीं कर सकते हो तो कहीं ना कहीं हमें तकलीफ होती है, ठीक, कि भैया हम आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं और आप लोग हो तो बिल्कुल भी कोई मतलब नहीं, तो ऐसा मत करो। पैसे नहीं लगते हैं सब्सक्राइब करने के, पैसे नहीं लगते हैं लाइक करने के, पैसे नहीं लगते हैं शेयर करने के। अगर इतना भी नहीं कर सकते हो तो भाई कहीं ना कहीं हमने बोला ना, दिल से बहुत ज़्यादा हर्ट होता है, बहुत तकलीफ होती है, ठीक है ना, बुरा लगता है। देखिए दूसरा है हैलोजन अम्ल से क्रिया। देखिए भैया एमीन हैलोजन अम्ल से क्रिया करके क्या बनाता है, साल्ट यानी लवण बनाएगा। जाहिर सी बात है भैया, देखिए जो एमीन है जब वो साल्ट मतलब हाइड्रोजन अम्ल, और हाइड्रोजन अम्ल का मतलब हाइड्रो, इसमें हाइड्रोजन और हैलोजन दोनों मिला रहता, उससे जब क्रिया करेगा तो ये साल्ट यानी लवण बनाएगा। कैसे बनाएगा चलिए देखते हैं। हम कोई एक क्या करते हैं, एमीन ले लेते हैं, कोई भी एमीन, तो जैसे यहाँ पे C S three N H two ले लिया, एक एमीन हमने ले लिया। इसकी क्रिया किसके साथ करा देना है, हैलोजन अम्ल, तो हमने भैया एच सी एल के साथ करा दिया। ठीक है, इसकी जब हम क्रिया कराएंगे बच्चों क्या बन जाएगा, ध्यान से समझना, सी एच थ्री और यहाँ पे ये बन जाएगा एन, और भैया ये एच थ्री हो जाएगा, एच थ्री और ये सी एल। ठीक, अगर यहाँ पर आप नोटिस करें ये पूरा का पूरा पार्ट धना धनायन होगा, ये ऋणायन। अब साल्ट में होता क्या है, प्लस और माइनस, ठीक है ना, साल्ट में तो ये क्या हो जाएगा, एक साल्ट यानी एक लवण बन जाएगा, एक लवण बन जाएगा। ठीक है ना, समझ में आया? कुछ नहीं करना था, एकदम आसान से रिएक्शन थे। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्लोरोफार्म तथा KOH के साथ क्रिया, जिसको कार्बिल ऐमीन अभिक्रिया भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्लोरोफार्म तथा KOH से क्रिया, जिसको कहा जाता है कार्बिल ऐमीन अभिक्रिया। ये भी बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, कार्बिल ऐमीन। देखिए इसमें मुख्य रूप से तीन या चार ही रिएक्शन है और तीनों हमने लगभग लगभग देख लिया सब। एक हाफमान ब्रोमेमाइड अभिक्रिया, दूसरा श्मिट अभिक्रिया, तीसरा बच्चों कार्बिल ऐमीन अभिक्रिया। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इतना याद रखना। देखिए जब भी क्या होता है ऐमीन की क्रिया हम क्लोरोफार्म व KOH से करते हैं तो एल्किल आइसोसाइनाइड प्राप्त होता है। कैसे बनता है चलिए देखते हैं। हम कोई ऐमीन ले लेते हैं, C two H five N H two, एक ऐमीन लिख लिया भैया। इसकी क्रिया कराना है किसके साथ बच्चों, इसकी क्रिया करा देना है अपने को, मतलब क्लोरोफार्म C H C L three, इसके साथ कराएंगे और साथ में ही भैया इसकी क्रिया होगी के ओ एच के साथ। जब इसके साथ क्रिया होगी तो क्या बनेगा वो समझना है, क्या बनेगा। तो भैया एक तो एल्किल आइसोसाइनाइड, तो भैया सी टू एच फाइव यहां से निकाल लिया, सी टू एच फाइव, एक एन यहां एक यहां सी, तभी तो आइसोसाइनाइड, क्योंकि सी एन होता तो साइनाइड, एन सी लिखा होता है तो आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड बन जाएगा। अब के है बच्चों, के क्या है, पोटेशियम है, प्लस आयन होता है, सी एल है, ये क्लोरीन है, माइनस आयन होता है, तो भैया के और सी एल का कॉम्बिनेशन होगा तो के सी एल बन जाएगा। क्या बन जाएगा, के सी एल बन जाएगा। अब यहाँ पे ओ एच है, यानी एच है, ओ एच है, तो भैया एच टू ओ यानी जल भी बन जाएगा। ठीक है, तो ये अपनी रिएक्शन हो जाएगी। ठीक, ये हो जाएगा रिएक्शन। अगर इसमें भैया हमको शायद लग रहा है कि ये संतुलित ना हो तो देख लेते हैं ना, संतुलित कर लेते हैं। देखिए सी एल थ्री है तो यहाँ पर हम तीन लगा देते हैं, तीन सी एल। अब तीन के हो गया तो बच्चों यहाँ तीन के लगा देते हैं, है ना भैया, तभी तो बराबर होगा। और बाकी सब कुछ लगभग लगभग सेम है और कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सब कुछ बराबर है।
देख लीजिए अगर कहीं भी थोड़ा बहुत इधर उधर हो तो उसको बैलेंस कर लीजिएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं भाई, ऑक्सीजन पहले देख लेते हैं, तीन ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन बबुआ यहाँ पे भी तीन होना चाहिए। अब ये तीन ऑक्सीजन हो गया, अब तीन ऑक्सीजन अगर हो गया भैया तो हाइड्रोजन तीन दूनी छः हो गया, छः पाँच ग्यारह, ठीक, तीन एक चार दो छः पाँच ग्यारह, बात बराबर हो गई, ठीक है ना। क्या हो गया, बात ये बराबर हो गई है, ठीक। तो ये हो जाएगा क्लोरोफार्म यानी कार्बिल एमीन अभिक्रिया। चलिए इसको भी जल्दी से स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया भाई। तो बस आज के इस वीडियो में इतना है। और हाँ, एक चीज और याद रखना, देखिए ये आप संतुलित करने वाली चीजें, आप इसको अपने से थोड़ा, हमने संतुलित कैसे करते हैं एक वीडियो भी बहुत पहले बनाया था, नहीं आपको समझ में आता तो आप देख लीजिए, अच्छे से जान जाओगे। हाँ, हो सकता है कभी कभार इधर उधर थोड़ा आ, मतलब ये परमाणु इधर उधर हो जाए तो आप अच्छे से अपने से थोड़ा संतुलित करने का प्रयास किया करें, ठीक है। तो बस बाकी और कुछ भी नहीं है आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्यार से लाइक ज़रूर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मज़ेदार टॉपिक आप तक रेगुलर पहुंचते रहें। मिलते हैं किसी और मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care. और हाँ, एक वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा।